नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineeth Sagar. Daily news analysis 31 December 2022। आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन कौन सा है चेक करते हैं। चार इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोस्तों। One is core sector output rises 5.4% in uneven recovery. देखिए हमारा कोर सेक्टर बेसिकली जो आठ इंडस्ट्रीज आता है इस कोर सेक्टर में, तो इनके आउटपुट के बारे में कुछ डाटा है। तो हम इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे, ये एट कोर सेक्टर्स के बारे में डिस्कस करेंगे, इनका वेटेज क्या है वो भी देखेंगे। फिर इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में treaty on mutual assistance for criminal investigations sign होने वाला है, तो ये म्यूचुअल असिस्टेंस ट्रीटी क्या है वो डिस्कस करेंगे। फिर देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अनाउंस किया था प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना बंद करने वाला है जनवरी 1 2023 से। तो ये बंद नहीं करना है, काफ़ी गरीब लोगों को मदद मिलता है, इस तरह अपोजिशन ने बोला था, काफ़ी एनजीओज ने बोला था। तो ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना के बारे में डिस्कस करेंगे और गवर्नमेंट का प्लान क्या है वो भी देखेंगे। फिर देखिए ईरान एक मिलिट्री ड्रिल कंडक्ट कर रहा है near strategic strait of Hormuz. तो इधर स्ट्रैटेजिक स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के बारे में, गल्फ ऑफ ओमान के बारे में हम डिस्कस करेंगे। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, to hold out an olive branch. देखिए hold out an olive branch का मतलब होता है you are extending a hand of friendship and offering peace to a rival. देखिए आपका कोई दुश्मन है, उनके साथ आप पीस बनाना चाहता है, बेसिकली आप एक हैंड ऑफ फ्रेंडशिप बढ़ा रहे हो, दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे हो, तो उसे बोलते हैं to hold out an olive branch. ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, after years of rivalry with her cousin she decided to hold out an olive branch and invite her to lunch. Cousin के साथ काफी सालों से दुश्मनी चल रहा था, पर इन्होंने ये डिसाइड किया कि she will hold out a hold out an olive branch and invite her to lunch. Lunch में इन्वाइट करके पूरा जो दुश्मनी है वो खत्म करेंगे, ऐसे डिसाइड किया। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप सुपर थैंक्स का ऑप्शन यूज कर सकते हो। शुरुआत करते हैं सबसे पहला news, core sector output rises 5.4% in uneven recovery. GS paper 2 Indian economy में न्यूज आपको काम आएगा। इंडिया का 8 कोर सेक्टर्स के बारे में आपको मालूम होगा। इंडियन इंडस्ट्रियल सेक्टर का 40.27% रिप्रेजेंट करते हैं इंडिया 8 कोर सेक्टर्स। तो output growth of India 8 core sectors थोड़ा सा रिकवर किया है, ये न्यूज़ आया है दोस्तों। अब कितना रिकवर किया है, पिछले महीने से क्या कंपैरिजन है, ये सब हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए इधर इंपॉर्टेंट हो जाता है India's 8 core sectors and index of industrial production. तो ये 8 कोर सेक्टर्स का परफॉर्मेंस क्या है, कितना ग्रोथ अचीव किया या फिर कॉन्ट्रैक्शन हुआ, ये सब एनालाइज करने का एक पैरामीटर है index of industrial production. Index of industrial production monthly compile करके पब्लिश करता है national statistical office under the ministry of statistics and programme implement. तो पिछले कुछ महीने से इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है। ऊपर से नवंबर का इंडेक्स अभी तक रिलीज भी नहीं हुआ है, जो जनवरी 12 को रिलीज होगा। तो इकोनॉमिक्स का एक्सपेक्टेशन ये है ये जो रिकवरी अभी हुआ है ना, उसी का रिफ्लेक्शन नवंबर का इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में होगा करके, ठीक है। पर देखिए दोस्तों, index of industrial production compare करने के लिए देश के सारे इंडस्ट्रीज का डाटा चेक नहीं करते हैं, केवल 8 कोर सेक्टर्स का डाटा चेक करते हैं या फिर परफॉर्मेंस चेक करते हैं। वो 8 कोर सेक्टर्स क्या है? वो है petroleum and refinery production, electricity generation, steel production, coal production, crude oil production, natural gas production, cement production and fertilisers production. ये सारे सेक्टर्स मिलकर टोटल इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का 14.27% को रिप्रेजेंट करता है। तो ये 8 कोर सेक्टर्स का परफॉर्मेंस देखने से आपको पता चल जाएगा हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर का performance. Now index of industrial production compare करने के लिए बेस ईयर रखा हुआ है 2011-2012 फाइनेंशियल ईयर। क्या होता है बेस ईयर? बेस ईयर का मतलब ये होता है दोस्तों, 2011-2012 का जो डाटा था ना, उसी से कंपेयर करके बोलेंगे कि उससे कितना ग्रोथ हुआ है या उससे कितना कॉन्ट्रैक्शन हुआ है, इसे बोलते हैं बेस ईयर। तो ये जो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है, ये अलग-अलग गवर्नमेंट एजेंसीज यूज करते हैं, including the ministry of finance, reserve bank of India etcetera for policy making purposes. देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होता है वो हमारा repo rate, reverse repo rate, bank rate ये सब डिसाइड करते हैं। तो index of industrial production check करने के बाद वो लोग डिसाइड करते हैं कि रेट्स कितना होना चाहिए, किस तरह इकोनॉमी को कंट्रोल करना चाहिए। And the same thing goes with ministry of finance also. Ministry of finance का जो फाइनेंशियल पॉलिसीज वगैरह है ना, वो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के भी बेसिस पर बनाते हैं। ऐसा नहीं केवल इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन देखते हैं, वन ऑफ द इंडेक्स जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, आरबीआई जैसे एजेंसीज यूज करते हैं वो है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, ठीक है। IIP remains extremely relevant for the calculation of quarterly and advanced GDP estimates. तो देखिए quarterly GDP and advanced GDP estimates को कैलकुलेट करने के लिए भी इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन देखा जाता है। तो अभी न्यूज क्या आया है, छोटा सा न्यूज है दोस्तों, core sector output rises 5.4% in uneven recovery. देखिए ऐसा किसी का एक्सपेक्टेशन नहीं था, फिर भी देखिए हमारा कोर सेक्टर का आउटपुट नवंबर के महीने में 5.4% ग्रोथ अचीव किया है। ये न्यूज़ आया दोस्तों। देखिए इस पर्टिकुलर न्यूज़ में बहुत कुछ डाटा दिया हुआ है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये अक्टूबर नवंबर का डाटा है, दिसंबर में फिर अगला डाटा आएगा, जनवरी में फिर अगला डाटा आएगा। तो ओवरऑल इस पर्टिकुलर न्यूज़ में से सीखने के लिए वही है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के बारे में, ठीक है। तो देखिए दोस्तों आपको ध्यान रखना है इसमें से सबसे ज़्यादा आउटपुट किसका है, वो है पेट्रोलियम एंड रिफाइनरी प्रोडक्शन का 28.04 और सबसे कम है फर्टिलाइजर्स प्रोडक्शन का 2.63। इस तरह भी आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। अगला है Chhattisgarh government staff can now choose between old and new pension plans. GS paper 2 government policies and interventions में न्यूज आपको काम आएगा। तो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने बोला है सारे government employees under the Chhattisgarh state government के पास एक ऑप्शन देगा to choose between the old pension scheme and the new pension scheme.
देखिए रीजनली झारखंड स्टेट गवर्नमेंट भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ये ऑप्शन दिया था। टोटल 1 लाख गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ये ऑप्शन दिया था कि आप new and old pension schemes के बीच में चूज कर सकते हो। पर देखिए दोस्तों, only 76 percent had opted to continue with the new pension scheme according to a newspaper report. तो एक न्यूज़पेपर रिपोर्ट के हिसाब से 1 लाख से ज़्यादा गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ में से केवल 76 लोग न्यू पेंशन स्कीम चूज किए। तो अभी छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट भी अपने एम्प्लॉयज़ को ये ऑप्शन दिया है old pension scheme and new pension scheme के बीच में चूज करने का। तो क्या है ये old pension scheme and new pension scheme? Old pension scheme वही रिटायरमेंट स्कीम है जो आप सबको मालूम है, मतलब लास्ट ड्रॉन बेसिक पे का 50% आपको पेंशन मिलेगा डियरनेस अलाउंस के साथ। मान लीजिए आप जब रिटायर हुए तो आपका बेसिक पे था 50,000 रुपीस, ठीक है, तो आपका पेंशन का बेसिक सेट हो जाएगा 25,000 रुपीस में, प्लस जो डीए स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट देते हैं वो भी ऐड होगा। तो ये है ओल्ड पेंशन स्कीम। पर 2004 में government new pension scheme launch किया। न्यू पेंशन स्कीम क्या है? ये बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक एफर्ट है अपना पेंशन लायबिलिटी रिड्यूस करने के लिए, at the same time general public को हेल्प करने के लिए, ये डिसाइड करने के लिए उनके पैसे कहाँ इन्वेस्ट करना है, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं जनरल पब्लिक का इन्वेस्टमेंट हैबिट्स को इंक्रीज करना भी एक ऑब्जेक्टिव है, but the major objective is reducing government's pension liability. क्योंकि देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हर महीने crores of rupees as pension provide करते हैं। सारे रिटायर्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉयज पेंशन के लिए एलिजिबल है ना as per the old pension scheme. तो ये गवर्नमेंट के ऊपर बहुत बड़ी लायबिलिटी है। ये रिड्यूस करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 2004 में लेके आया था न्यू पेंशन स्कीम। अब न्यू पेंशन स्कीम में क्या है ना दोस्तों, आपको हर महीने मिनिमम 500 रुपीस इन्वेस्ट करना है और ईयरली मिनिमम 6000 रुपीस इन्वेस्ट करना है। इससे ज़्यादा भी आप कर सकते हो, पर मिनिमम 500 मंथली और ईयरली 6000 आपको करना है। तो जब आप रिटायर होंगे, रिटायरमेंट के टाइम पर आपने जितने पैसे इन्वेस्ट किए होंगे रिटर्न्स के साथ आपको मिल जाएगा, पूरा आप निकाल नहीं सकते, ठीक है। आप टोटल अमाउंट का 60% तक निकाल सकते हो, विड्रॉ कर सकते हो, बाकी 40% अगेन आपको इन्वेस्ट ही करना पड़ेगा किसी भी एनुअल इन्वेस्टमेंट प्लान्स में। Now old pension scheme and new pension scheme के बीच में डिफरेंसेस क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए old pension scheme government employees को मंथली पेंशन प्रोवाइड करते हैं on the basis of their last drawn salary. मैंने आपको बता दिया लास्ट ड्रॉन सैलरी माने आपका लास्ट बेसिक पे जितना था उसका 50% पेंशन का बेसिक सेट हो जाता है, ठीक है। वेरास न्यू पेंशन स्कीम में क्या है, it pays the employees for their investments. आपने जितना इन्वेस्ट किया है उसके हिसाब से आपको रिटर्न मिलेगा। नाउ ओल्ड पेंशन स्कीम में 50% of the last drawn salary ऐसे पेंशन मिलता है, ये मैंने आपको बता दिया। वेरास न्यू पेंशन स्कीम में आपने जितने पैसे इन्वेस्ट किए थे उसका 60% एज लमसम आपको मिल जाएगा, बाकी 40% आपको फिर से इन्वेस्ट करना है for getting a monthly pension, ठीक है। नाउ ओल्ड पेंशन स्कीम में किसी भी तरह का टैक्स बेनिफिट्स नहीं है, वेरास न्यू पेंशन स्कीम में क्या है ना, Employees can claim tax deductions of 1.5 lakh, 1.5 lakh rupees तक का टैक्स डिडक्शन आप क्लेम कर सकते हो under section 80C of the income tax. जो इनकम टैक्स रिटर्न्स वगैरह फाइल करते हैं उन्हें मालूम होगा सेक्शन 80C क्या है। नाउ ओल्ड पेंशन स्कीम में पेंशन के ऊपर कोई टैक्स नहीं है, ठीक है, जो पेंशन आप ले रहे हो ना वो टैक्सेबल इनकम नहीं है। वेरास न्यू पेंशन स्कीम में क्या है ना, जो 60% लमसम अमाउंट आप लोगे वो टैक्स फ्री है, पर जो 40% रिमेनिंग अमाउंट है वो टैक्सेबल है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। Now who can avail? Only government employees. देखिए ओल्ड पेंशन स्कीम ऑब्वियसली केवल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज ही अवेल कर सकता है, whereas new pension scheme any Indian citizen avail कर सकता है between 18 to 65 years of age. ये 65 ईयर्स वाला थोड़ा आप कंफर्म कीजिएगा, कहीं कहीं पे 55 भी लिखा हुआ है, थोड़ा सा आप नेट में सर्च करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Now switching schemes, OPS scheme can be switch to NPS. अब देखिए दोस्तों, ओल्ड पेंशन स्कीम कभी भी आप न्यू पेंशन स्कीम में स्विच कर सकते हो, ये ऑप्शन है आपके पास। Whereas new pension scheme cannot be switch to switch back to OPS in general, but central government employees can switch back to OPS in case of death and disablement of the employee. अगर आपने न्यू पेंशन स्कीम ज्वाइन किया है तो आप ओल्ड पेंशन स्कीम में स्विच इजीली नहीं कर सकते हो, एक ही केस में कर सकते हैं जब वो पेंशनर का डेथ हो जाता है, ठीक है, या फिर एम्प्लॉय का डिसेबलमेंट हो जाता है, तब आप ओल्ड पेंशन स्कीम में स्विच बैक कर सकते हो। तो कुल मिला के आप यही समझ लीजिए कि न्यू पेंशन स्कीम एक अच्छा इन्वेस्टमेंट प्लान की तरह है। जैसे कि आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हो ना, सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान वगैरह, उसी तरह एक इन्वेस्टमेंट प्लान है न्यू पेंशन स्कीम जो है। अगर मार्केट अच्छा परफॉर्म करेंगे तो आपका रिटर्न भी उतना अच्छा होगा। एट द सेम टाइम एक मिनिमम गारंटी भी प्रोवाइड किया जाएगा। और एक चीज आपको ध्यान रखना है, अगर आप न्यू पेंशन स्कीम में पैसे इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं तो आप रिटायरमेंट से पहले वो पैसे विड्रॉ भी नहीं कर सकता, तो लोगों के बीच में एक इन्वेस्टमेंट हैबिट भी आ जाएगा। ये भी गवर्नमेंट का एक ऑब्जेक्टिव है, मैंने आपको बताया। पर रिसेंटली यही देखने को मिला है दोस्तों, मेजोरिटी ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉइज जो है ओल्ड पेंशन स्कीम को चूज करते हैं, क्योंकि उन्हें मंथली बिना कोई टेंशन का 50% of the last on salary as pension मिल जाएगा डीए के साथ। वही मैंने बोला दोस्तों, रिसेंटली झारखंड स्टेट गवर्नमेंट भी अपना एम्प्लॉइज को ये ऑप्शन दिया था, 1 लाख से ज्यादा गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को ये ऑप्शन दिया गया, केवल 76 लोगों ने न्यू पेंशन स्कीम को चूज किया। अगला है India Saudi Arabia discuss treaty on mutual assistance for criminal investigations. GS paper 2 international relations crime control में ये न्यूज आपको काम आएगा। देखिए इंडिया एंड सऊदी अरेबिया के बीच में बातें चल रहा है to sign a mutual legal assistance treaty, that is MLAT, to obtain formal assistance from each other in investigations related to criminal cases. तो देखिए क्रिमिनल केसेस से रिलेटेड जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें आपस में असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए एक ट्रीटी है, म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटी। ये इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में साइन होने वाला है। तो ये म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटी के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स मैं आपको बता देता हूँ। The MLATs in criminal matters are the bilateral treaties entered between the countries for providing international cooperation and assistance. तो बेसिकली क्रिमिनल केसेस इन्वेस्टिगेट करने के लिए international cooperation and assistance provide करना, ये बेसिक ऑब्जेक्टिव है म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटीज का। देखिए, these agreements allow for the exchange of evidence and information in criminal and related matters between the signing countries. अब देखिए दोस्तों, क्रिमिनल केसेस में अगर इन्वेस्टिगेशन में असिस्ट करना है तो ऑब्वियस ही बात है एविडेंस एक्सचेंज करना पड़ेगा, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करना पड़ेगा, है कि नहीं? तो ये ट्रीटी से ये भी पॉसिबल है। So it will enhance effectiveness of both the countries. Obvious ही बात है दोनों कंट्रीज का क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट का इफेक्टिवनेस वगैरह एनहांस हो जाएगा, है कि नहीं? And it will provide a broad legal framework for bilateral cooperation in investigation and prosecution of crime as well as in tracing, restraint and confiscation of proceeds and instruments of crime as well as the funds meant to finance terrorist acts. देखिए ये जो म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटीज वगैरह साइन होता है ना, उसका one of the major objective ये रहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग को प्रिवेंट करना या फिर टेरर फाइनेंसिंग को प्रिवेंट करना। क्योंकि देखिए ये जो टेरर फाइनेंसिंग वगैरह होता है ये इंटरनेशनल लेवल पर होता है, तो इसको अगर प्रिवेंट करना है तो कंट्रीज के बीच में इंटरनेशनल कोऑपरेशन इंश्योर करना पड़ेगा, इंटरनेशनल असिस्टेंस इंश्योर करना पड़ेगा, एविडेंस इंफॉर्मेशन वगैरह एक्सचेंज करना पड़ेगा। तो इसके लिए एक ब्रॉड लीगल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करेंगे म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटीज जो है, ठीक है। तो हमारा ministry of home affairs nodal ministry है एंड द सेंट्रल अथॉरिटी है for seeking and providing mutual legal assistance in criminal law matters. ध्यान दीजिएगा, can be a question in your examinations. तो mutual legal assistance in criminal law matters provide करने के लिए nodal ministry and central authority कौन सा है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है। And the ministry of external affairs may be involve in this process. Obviously बात है दोस्तों, फॉरेन अफेयर्स की बात है तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स भी इन्वॉल्व होगा जब कोई डिप्लोमेटिक चैनल्स के थ्रू रिक्वेस्ट वगैरह मिलेगा तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स को भी इन्वॉल्व होना पड़ेगा। पर nodal ministry and central authority कौन है? वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है। Now Section 105 of the Criminal Procedure Code speaks of reciprocal arrangements to be made by the central government with the foreign governments with regard to service of summons, warrants, judicial processes, etc. तो देखिए हमारा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का section 105 reciprocal arrangements to be made by the central government with foreign governments के बारे में बात करते हैं। रेसिप्रोकल अरेंजमेंट्स मतलब क्या है? अगर मैं आपको कुछ असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा हूं, आपको मुझे भी प्रोवाइड करना पड़ेगा, इसे बोलते हैं रेसिप्रोकल अरेंजमेंट्स। तो सेंट्रल गवर्नमेंट फॉरेन गवर्नमेंट्स के साथ जितने भी रेसिप्रोकल अरेंजमेंट्स करते हैं, जैसे कि ये म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटीज वगैरह है, ये सब के बारे में बात करता है हमारा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का section 105। And India has entered into mutual legal assistance treaties agreements with 42 countries. Already 42 countries के साथ इंडिया का mutual legal assistance treaties signed है। तो अभी सऊदी अरेबिया के साथ भी ये साइन होने वाला है। ये न्यूज़ है। सऊदी अरेबिया के अलावा इटली एंड जर्मनी के साथ भी इंडिया बात कर रहा है दोस्तों, ठीक है। So ministry of home affairs ने बोला है MLAT is a mechanism whereby countries cooperate with one another in order to provide and obtain formal assistance in prevention, suppression, investigation and prosecution of crime to ensure that the criminals do not escape or sabotage the due process of law for want of evidence available in different countries. समझ गए ना, मैं वही बोला आपको, MLAT एक मैकेनिज्म है जहां पे कंट्रीज आपस में कोऑपरेट करते हैं, फॉर्मल असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं क्राइम को प्रिवेंट करने के लिए, सप्रेस करने के लिए, ताकि जितने क्रिमिनल्स है वो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ से बच ना जाए। अगर हमें दूसरे कंट्री से एविडेंस लेने की जरूरत है वो भी ईजिली पॉसिबल होना चाहिए। तो ये सब इंश्योर करना म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटी का मेन ऑब्जेक्टिव है। अगला है withdrawing PMGKAY a regressive step, it cuts the food grain entitlement by half. GS paper 2 government policies and interventions food security में न्यूज़ आपको काम आएगा। देखिए, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना PMGKAY, इसके बारे में बेसिक डिटेल सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज का एक पार्ट है दोस्तों प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना। कोविड नाइन्टीन के टाइम पर गरीब लोगों को हेल्प करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये योजना लेके आया था। So the scheme aimed at providing each person who is covered under the National Food Security Act 2013. तो National Food Security Act 2013 के अंडर जितने लोग कवर्ड है उन्हें एडिशनल 5 किलोग्राम ग्रेन्स प्रोवाइड किया जाएगा ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना के थ्रू। ग्रेन मतलब चाहे तो वीट ले सकते हैं या फिर राइस ले सकते हैं, फ्री है एकदम। In addition to the 5 kilo of subsidized food grain already provided through public distribution system. देखिए, हमारे देश में गरीब लोगों को सपोर्ट करने के लिए ऑलरेडी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू सब्सिडाइज्ड रेट में ग्रेन्स प्रोवाइड किया जाता है। इसके अलावा 5 किलो ग्रेन्स फ्री प्रोवाइड करता है ये जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना है। ये पहले गवर्नमेंट 3 महीने के लिए अनाउंस किया था, अप्रैल, मई एंड जून 2020। टोटल 80 करोड़ रेशन कार्ड होल्डर्स को ये कवर भी किया था, पर बाद में गवर्नमेंट ये एक्सटेंड करते करते सितंबर 2022 तक एक्सटेंड किया था। अब दिसंबर तक भी एक्सटेंड किया है, पर गवर्नमेंट ने अभी ये अनाउंस किया है कि जनवरी 1 2023 से इसे डिसकंटिन्यू करेंगे। वैसे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना का नोडल मिनिस्ट्री है ministry of finance. The benefit of free ration can be availed through portability by any migrant labor or beneficiary under the One Nation One Ration Card plan from nearly 5 lakh ration shops across the country. तो हमारे देश में नियरली 5 लाख रेशन शॉप्स है दोस्तों। तो जितने माइग्रेंट वर्कर्स वगैरह है ना, जो मान लीजिए बिहार से तमिलनाडु में आके काम कर रहे हैं, तो उन्हें अगर ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना के अंडर फ्री ग्रेन्स लेना है तो वो तमिलनाडु के कोई भी रेशन शॉप में जाके ले सकते हैं, बस उनके पास वो रेशन कार्ड होना चाहिए। One nation one ration card plan के अंदर माइग्रेंट वर्कर्स को काफ़ी हेल्प मिला है, कहीं से भी वो रेशन अपना ले सकते हैं। तो आई होप आपको प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना के बारे में बेसिक डिटेल्स समझ में आ गया होगा। बस यही समझ लीजिएगा कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के अंडर जितने लोग कवर्ड है उन्हें एडिशनल 5 किलो ग्रेन्स वीट और राइस प्रोवाइड करता है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना। तो अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये अनाउंस किया है जनवरी 1 2023 से इसे डिसकंटिन्यू करेंगे। तो इसके अगेंस्ट अब राइट टू फूड कैंपेन का कहना यह है दोस्तों, अगर आप पीएमजेकेवाई को विड्रॉ करोगे it will be a regressive step. वैसे ये राइट टू फूड कैंपेन क्या है दोस्तों? Right to food campaign basically एक कलेक्टिव है या फिर एक इनफॉर्मल नेटवर्क है of some individuals and organisations जो फूड सिक्योरिटी सेक्टर में काम करते हैं। इनका मेन ऑब्जेक्टिव यह है राइट टू फूड को अटेन करना। तो उनका कहना यह है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना को स्टॉप नहीं करना है क्योंकि उससे काफी गरीब लोगों को मदद मिल रहा है। तो इनका कहना यह है अगर गवर्नमेंट प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना को अभी बंद करेंगे it will cut the ration entitlement by 50% for 81 crore card holders. मैंने आपको इधर बताया था ना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना के अंडर 80 करोड़ से ज्यादा रेशन कार्ड होल्डर्स है तो उनका रेशन एंटाइटलमेंट 50% तक कट हो जाएगा। इस तरह कहा है कौन? राइट टू फूड कैंपेन। अब आप ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, आप थोड़ा बहुत कंफ्यूज हो गया होगा ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट क्या है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना क्या है, इसके बीच में डिफरेंस क्या है, ये सब मैं आपको अभी क्लियर कर देता हूं। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डाटा है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के under all priority category ration card holders को 5 किलोग्राम ऑफ ग्रेन मिलता है पर पर्सन सब्सिडाइज्ड रेट में। सब्सिडाइज्ड रेट क्या है? गेहूं के लिए 2 रुपीज पर किलो, चावल के लिए 3 रुपीज पर किलो। तो इस रेट में जितने priority category ration card holders है ना, उनको ग्रेन मिलता है 5 किलो पर पर्सन। वेरास अंत्योदय कैटेगरी कार्ड होल्डर्स को 35 किलोग्राम ऑफ ग्रेन मिलता है, वो भी सब्सिडाइज्ड रेट में। इतना क्लियर है? नाउ प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना ने क्या किया, ये जो एनएफएसए एंटाइटलमेंट है ना, इसके अलावा और 5 किलो प्रोवाइड किया, समझ गए? तो ये अभी बंद होने वाला है जनवरी 1 2023 से। तो गवर्नमेंट का ये अनाउंसमेंट के बाद राइट टू फूड कैंपेन ने बोला है बंद मत करो, अपोजिशन भी बोला है बंद मत करो, क्योंकि हमारे देश में गरीब लोगों की हालत बहुत ही खराब है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना से उन्हें काफी मदद मिल रहा था, आप लोग उसे बंद मत कीजिए। तो गवर्नमेंट का कहना क्या है दोस्तों, गवर्नमेंट ने क्या किया ना, अगले 12 महीने के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना और नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को मर्ज किया है। देखिए, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंडर हर एक priority category ration card holders को 5 kilogram of grain per person मिल रहा था ना सब्सिडाइज्ड रेट में, अब वो सब्सिडाइज्ड रेट भी देने की जरूरत नहीं है, उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। Whereas Antyodaya category card holders को 35 किलोग्राम ऑफ ग्रेन जो सब्सिडाइज्ड रेट में मिल रहा था वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। इस तरह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का अनाउंसमेंट आया था, ठीक है। नाउ अब आपके मन में एक डाउट आया होगा, ये अंत्योदय अन्ना योजना कार्ड होल्डर्स और priority house hold card holders क्या है। देखिए, Antyodaya Anna Yojana ration card is given to impoverished families identified by the state governments. तो कौन-कौन से फैमिलीज की हालत खराब है, एकदम पुअर है, वो आइडेंटिफाई करने का काम स्टेट गवर्नमेंट्स का है। उन्हें ये अंत्योदय अन्ना योजना कार्ड प्रोवाइड करते हैं। जिनके पास स्टेबल इनकम नहीं है, जो अनएम्प्लॉयड है, वीमेन है, ओल्ड एज पीपल है, वो सब इस कैटेगरी में आता है। They are eligible to receive 35 kilogram of food grains per month per family. तो एक फैमिली को 35 kilogram of food grains मिलता है। And they receive food grains at the subsidized price of 3 rupees per kilo for rice, 2 rupees per kilo for wheat and rupees 1 per kilo for coarse grains. तो ये ध्यान दीजिएगा, इनको ये 35 kilogram of food grains जो मिलता है ना, ये सब्सिडाइज्ड प्राइस में मिलता है, 3 per kilo for rice, 2 per kilo for wheat and 1 per kilo for coarse grains. पर अभी प्रधानमंत्री जी ने क्या बोला है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंडर जो सब्सिडाइज्ड रेट है ये भी नहीं लिया जाएगा, ये भी फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा। पर जो एक्स्ट्रा 5 किलोग्राम प्रोवाइड कर रहा था ना प्रति प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना के थ्रू, वो बंद हो जाएगा। तो समझ रहे हो ना आप, जो एक्स्ट्रा 5 किलो दे रहा था वो बंद हो जाएगा, पर एनएफएसए के अंडर जो सब्सिडाइज्ड रेट में दे, दे रहा था वो अभी फ्री में मिल जाएगा। ये 12 महीने के लिए ऑफर है। Now priority household ration card क्या है, जो अंत्योदय अन्ना योजना में कवर्ड नहीं है ना, वो priority house hold ration card में इंक्लूडेड है। State governments identify priority household families under the targeted public distribution system according to their exclusive and inclusive guidelines. देखिए स्टेट गवर्नमेंट्स का कुछ गाइडलाइंस रहते हैं, कौन-कौन लोग प्रायोरिटी हाउस होल्ड में आ सकते हैं, कौन नहीं आ सकता है, तो उनके हिसाब से स्टेट गवर्नमेंट आइडेंटिफाई करते हैं एक एक फैमिलीज को। So priority household card holders receive 5 kilogram of food grains per person per month. ये मैंने आपको पहले बता दिया, इन्हें 5 किलोग्राम मिल रहा था सब्सिडाइज्ड रेट में, अब ये 5 किलोग्राम जो है उन्हें फ्री मिल, फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। पर जो एक्स्ट्रा 5 किलो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना के थ्रू मिल रहा था, ये जनवरी 1 2023 से बंद होने वाला है, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो गया होगा, और एक बार सुनिएगा समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगला है Iran holds military drill near strategic strait of Hormuz. GS paper 2 international relations में न्यूज आपको काम आएगा। देखिए ईरान में एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट तो चल रहा है, एंटी हिजाब प्रोटेस्ट चल रहा है, और ईरानियन गवर्नमेंट क्या कर रहा है, उन सारे प्रोटेस्ट को क्रैक डाउन भी कर रहा है, कई लोगों को एग्जीक्यूट भी कर चुका है। ये सब के बारे में आपको मालूम होगा, हमने काफी बार डिस्कस किया है।
तो अभी ईरानियन मिलिट्री क्या कर रहा है, एक एनुअल मिलिट्री ड्रिल कंडक्ट कर रहा है। कहाँ पे? In the coastal area of Gulf of Oman and near the strategic Strait of Hormuz. अब ईरान अगर कोई एनुअल मिलिट्री ड्रिल कंडक्ट कर रहा है, यह हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट नहीं है। एट द सेम टाइम ये जो दो स्ट्रैटेजिक लोकेशन है, Gulf of Oman and Strait of Hormuz, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम बात करेंगे। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज क्या है दोस्तों? It is a waterway separates Iran and Oman, linking the Persian Gulf to the Gulf of Oman and the Arabian Sea. ये देखिए दोस्तों, ये है पर्शियन गल्फ। पर्शियन गल्फ के सराउंडिंग में ईरान है, इराक है, कुवैत है, सऊदी अरेबिया है, खत्तर है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है। तो ये पर्शियन गल्फ को गल्फ ऑफ ओमान से कनेक्ट करने वाला एक स्ट्रेट है दोस्तों, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज। ठीक है, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज का काफी सिग्निफिकेंस है। ये जो Saudi Arabia, Iran, UAE, Kuwait, Iraq जितना क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट करते हैं ना, ये सारे इसी शिपिंग वे के थ्रू बाहर जाता है। ठीक है, वैसे स्ट्रेट ऑफ होर्मुज का जो मैक्सिमम विड्थ है वो है 33 किलोमीटर। ये स्ट्रेट ऑफ होर्मुज का सबसे नैरोएस्ट पॉइंट में है, पर जो शिपिंग लेन है ना, उधर का विड्थ केवल 3 किलोमीटर है। ठीक है, and it is also the route used for nearly all the liquefied natural gas produced by the world's biggest LNG exporter Qatar. दुनिया का largest LNG liquefied natural gas exporter है खत्तर। खत्तर भी यही शिपिंग लेन यूज करते हैं दोस्तों। Basically Strait of Hormuz use करता है बाहर निकलने के लिए। बाहर निकलने के लिए और कोई जगह तो है ही नहीं, है कि नहीं? पर्शियन गल्फ से अगर आपको बाहर निकलना है, गल्फ ऑफ ओमान तक जाना है तो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के थ्रू ही जाना होगा, है कि नहीं? वैसे खत्तर के पास इतना ज़्यादा एलएनजी कहाँ से आ गया? खत्तर एक छोटा सा कंट्री है मिडिल ईस्ट में, उनके पास इतना ज़्यादा लिक्विफाइड नेचुरल गैस कैसे आया? इसका रीज़न है दोस्तों, खत्तर के ईस्टर्न साइड में या फिर बोल सकते हैं नॉर्थर्न साइड में एक एरिया है साउथ पार्स या फिर नॉर्थ डोम फील्ड इसे बोलते हैं। ये पर्शियन गल्फ में है। ये खत्तर का जितना साइज है ना, उतना साइज का एक एरिया है, इधर नेचुरल गैस रिजर्व्स बहुत है। वही नेचुरल गैस बेच के खत्तर आज इतना बड़ा एक रिच कंट्री बना है। अगर आप खत्तर का पर कैपिटा इनकम वगैरह देखोगे ना, तो दुनिया का one of the largest per capita income आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि पैसे बहुत है उनके पास और पॉपुलेशन उतना है भी नहीं। जब पैसे बहुत है, इकोनॉमी बहुत बड़ी है और पॉपुलेशन कम है, तो ऑब्वियस सी बात है पर कैपिटा इनकम तो ज़्यादा होगा ही होगा। वैसे खत्तर तो रीसेंटली काफ़ी न्यूज़ में था। एक तो फीफा 2022 वर्ल्ड कप खत्तर में हुआ था, और खत्तर और यूरोप के बीच में रीसेंटली एक एग्रीमेंट भी साइन हुआ था नेचुरल गैस सप्लाई करने के लिए। देखिए यूरोप जो है रशिया से नेचुरल गैस खरीद रहा था, रशिया के पास भी बहुत नेचुरल गैस है, पर रशिया के ऊपर अभी सैंक्शंस वगैरह इंपोज किया है। रशियन इन्वेशन ऑफ यूक्रेन के बाद काफी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुआ है, है कि नहीं? इसलिए अभी खत्तर के साथ यूरोपियन नेशंस ने एक एग्रीमेंट साइन किया है। खत्तर जो है यूरोप को नेचुरल गैस सप्लाई करेंगे। ये सब हमने पहले भी डिस्कस किया है दोस्तों, बस मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो छोटा सा न्यूज़ था। तो दोस्तों दैट्स इट. आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.